नमस्कार मैं हूँ नीलू तो जैसी के आशंका जताई जा रही थी कि इसरेल कब आखेर इरान पर हमला करेगा क्योंकि 25 दिन पहले इरान ने जिस तरह से अपनी मिसाइले दागी थी और इसरेल पर कई मिसाइले गिरी थी उसके बास यही का जा रहा था क्या किर वो दिन कब आएगा जब इसरेल इसको लेकर पलटवार करेगा तो कल अगर इसरेल के टाइम के अनुसार यानि समय के अनुसार बात की जाए तो रात के ठाई बजे के आसपास हमला जबर्दस तरीके से इरान पर किया गया है कितना नुकसान इसमें एरान को हुआ है किस तरीके से किन किन ठिकानों को उसने निशाना बनाया बाच्चुत करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़ गाए है मयंक जिस तरह से कहा ये जा रहा था बार बार की जिस तरह से एरान ने हमला किया इस्रेल जबाव नहीं दे रहा है, अब तक उसने चुपी साथ रखी है, बहुत सारी चीज़े बात आ रहे थी, लेकिन आप जिस बड़े हमले की लगातार हम बात कर रहे थे, कि वो हमला कभी भी इस्रेल कर सकता है, अपनी तरफ से एरान के उपर, वो हमला हो गया, कहां कहां किस तरह का नुकसान इरान में? और तेहरान इसके आसपास ही अटेक हुए है, और यह अटेक जो है वो खुमैनी इंटरनेशनल एरपोर्ट के पास भी जो अटेक हुए, जैसा की बाते सामने आ रही है, और कुलमिला के जो मिलिटरी बेसेज हैं, उसी को ही निशाना बनाया गया है, रिहाईशी इलाकों प कोई खास नुक्सान इरान को नहीं हुआ है, मैं रिपीट करूँगा एक बार फिर से हाँ, इरान की तरफ से, IRGC की तरफ से, अधिकारी का रूप से बयान आ गया है, यह कन्फर्म कर दिया गया है कि इसरेल की तरफ से अटैक हुआ था, लेकिन इरान ने ये भी कहा है कि इ इरान ने हमला किया था जिस तरह का इसरेल के उपर था यह अभी फौरी तोर पर यह उस तरह का हमला नहीं लग रहा है ऐसा इरान की तरफ से कहा गया है अब देखिए इसमें जो है नीलू हमने अपने कल के वीडियो में ही यह बात बताई थी कि अब अमेरिका के चुनाओ का इंतिजार नहीं करेंगे नेतन यहूँ और पहले ही अटैक होगा और इस हमले में इसरेल ने F-35 जेट्स का इस्तमाल किया है F-16 जेट्स का इस्तमाल किया है F-15 का इस्तमाल किया है जो हमने कल बताया था और यह बिल्कुल उसी तरह से उसी फॉर्मेशन में यह अटैक इन्होंने कहा जा रहा है कि Syria की एरिस्पेस का भी इस्तमाल किया गया है तो यह भी काई फिर सारी चर्चा है कि यह हमला exactly किस इलाके से होते हुए किया गया Syria के ऊपर से ही Jets ने लाके किया है ऐसा बताया जा रहा है और साथ में जो है आवाक्स सिस्टम जो था वो भी था तो यह हमला इरान के उपर हुआ अब देखिए इसमें जो सबसे इंपोर्टेंट बात समझ में निकल के बहार आ रही है कि अभी जो लगता है उसके मुताबिक यह हमला बहुत बड़ा हमला नहीं माना जा सकता यह स्ट् अब सवाल यह है कि अब इरान की तरफ से क्या जवाब आएगा यह बड़ी बात है देखिए इरान की तरफ से इरान के जो मिलिटरी कमांडर्स बड़े हैं उनकी तरफ से जो सोर्सस से बयान आ रहा है इरान ने यह कहा है कि इस हमले का जवाब दिया जाएगा और करारा जवाब दिया जाएगा अब देखने की बात यह है देखिए इसको लेके अलग-अलग दो-तीन तरह की चर्चाए हैं जैसे इंटरनाशनल मीडिया में इस तरह की भी बाते हो रहे हैं कि हो सकता है कि इरान जो है वो अभी जल्दबाजी में इसका जवाब ना दे क्योंकि अमेरिका की तरफ से भी प्रेशर है इस बात को लेके अमेरिका भी नहीं चाहरा है और शायद रूस भी नहीं चाहर इरान कैसे जवाब देगा ये इसकी नजर पूरी दुनिया पे बनी हुई है और ये शायद आज रात तक ये बात तस्वीर सामने आए कि देखिए इरान ने अपनी तरफ से पूरी तयारी कर रखी जैसा हमने पहले भी बताया था और ये इस बात है निकल के सामने आए थी कि एक हजार से ज़्यादा बैलिस्टिक मिजाइल्स वो लांच पैट्स पे रिडी हैं बिल्कुल और मैंक यहां पर एक सवाल ये कि जिस तरह से आईडियफ ने आज अपने बयान दिये उसने हमला किया उसके बाद उसने बयान भी यही दिया कि देखें लगातार इरान की तर कि देखें अगर इरान पर क्यूंकि सब सवाल पर हमला क्यूं नहीं हुआ तो इक तरह से बताने की कोशिश अप जिस तरह से आप करी कोई बड़ा हमला नहीं है लेकिन इरान भी अगर कुछ करेगा सपोर्ट अगर अपने प्रॉक्स को करता रहेगा तो उसे भी नहीं बख जो हमले हो रहे थे इरान का हमने उसका जवाब दिया है IDF की तरफ से ये भी कहा गया है कि इरान के सैन ठिकानों, एर डिफेंस साइट, बैलेस्टिक मिजाल ठिकानों पर ये हमले किये गए हैं एक अक्टूबर और 14 अपरेल को इसराइल पर हमले के लिए इन ही जगों का इस्तमाल किया गया था ये इसरेल कह रहा है कि इन ही जगों का इस्तमाल किया गया था इसलिए हमने इसको टार्गेट किया है तो अब देखिए कुल मिला के बात ये है कि अब ऐसा बताया जा रहा है अभी अभी कि एंटनी ब्लिंकन अमेरिका इसमें पूरे में अभी ये देखने वाली बात है कि अमेरिका रूस का क्या पक्ष रहता है अभी जो बात सामने आया है कि एंटनी ब्लिंकन ने फोन किया है और यही कहा जा रहा है कि ठीक हमले से कुछ दिर पहले अमेरिका को बताया गया कि हमला होने वाले इस बात से नाराज विए जो वहां की मीडिया है अमेरिका को इस बात को कह रहे है। यह हमला एक कंट्रोल अटैक था मतलब आप देखिए ऐसा नहीं लगता कि इरान ने जो हमले किये थे एक साथ 200 मिजाइल फायर कर दी थे बैलेस्टिक मिजाइल वो बड़ा हमला था इसमें कोई दो राय नहीं है और वो जो है हमले कितने फेल हुए और कितने नहीं हुए वो दरश्च बता रहे हैं वो मिजाइल गिरने के पूरे जो है वो चीजे सामने थी और कितना हमला हुआ कितना नुकसान हुआ चीजे दीरे-दीरे करके सामने आ गई अब यह जो हमला F-35 जेट से हुआ है इससे कितना नुकसान हुआ है यह अभी एक थोड़ा संधे का मुद् जो उपर एक प्रेशर बना हुआ था एक प्रिस्टीज इशू बना था कभी इरान ने हमला किया तो हमको भी जवाब देना है क्या सिर्फ इसलिए यह हमला कर दिया गया या फिर यह जो बताया जा रहा है कि ठेकानों पर हमले हुए है और देखिए अगर यहां पर यह बड करने वाला और इरान ने भी अच्छी घासी तैयारी कर रखी है तो आने वाले अगले चौबिस घंटे इस पूरे हमले पर रूस का क्या रुख है अमेरिका का क्या रुख है और इरान खमेनी अब क्या चाहते हैं अगर यह बड़ा नुकसान हो रहा है इस इरान को यहां पे तो आप यहां से स्रेटेजी बनाने इरान चुरू कर देगा हाँ पलट वार जपरदस्ट होने वाला है और आज की राज जो है वो कुछ भी हो सकता फिर से बिल्कुल देखे हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं और जब भी हमने का है कोई बड़ा हमला होगा या क्या है हमने भी इस पर लगातार हम रिसर्च करते हैं बाच्चित करते हैं एक्सपोर्ट से बाच्चित करते हैं और उसके बाद ही हम इस निर्डर पर पहुंचते हैं कि मिडल स्ट में क्या हो रहा है लेकिन आप इसराइल